कि में करोना का कहर जारी है बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के नमद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉकडाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अं क्यार है करोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़ रहे थे या आखरी हथियार इस्तेमाल करना जरूरी हो गया था लेकिन अभी भी करोना का कहर जारी है और करोना कम नहीं हो रहा तो इसी लिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लोगडाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लोगडाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लोगड संक्रमंदर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पर लेकिन 36-37% तक संक्रमंदर पहुच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 39 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कह रहा कि करोना खतम हो लेकिन यह अभी तथ्य हैं अभी और कुछ दिन देखना पड़ेगा हो सकता है बढ़ जाये हो सकता है कम हो लेकिन हम भगवान से प्राथना करते हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी 700 तन की है और हमें केंदर सरकार से 480 तन ऐलोट हुई है कल 10 तन और ऐलोट किया केंदर सरकार ने 490 तन अब दिल्ली को ऐलोट हुई है लेकिन ये पूरी ऐलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुंची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महामारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुंच रही है यह जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुंच नहीं रही है जगे-जगे से जो ऑक्सीजन आनी है यह एक बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे-जगे अस्पटालों में महसूस हो रही है लेकिन हमारे officers, हमारे सभी मंत्री गन, हमेरे सभी लोग रात रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से ऑक्सीजन की कमी हो है अस्पताल में पहुँचे, मैं यह नहीं कहूंगा कि सारे कोशिशें कामयाब रही, कई जगे फेल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे ऑक्सीजन पहुचाने में हमारी टीम कामयाब भी हुई, तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात रात भर काम करके और अस्पतालों तक ऑक्सीजन पहुचाने कि जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं, उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं, चुकि ऑक्सीजन इतनी इस वक्त कीमती है, इतनी कम है, तो उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है, तो उसको मैनेजमेंट करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना चालो किया, है, हमने एक वो पोर्टल टाइप बनाया है और और जारी कर दिये गए हैं, जिसमें हर दो-दो घंटे में, मैनिफेक्ट्रर से लेके और अस्पताल तक, हर एक को दो-दो घंटे के अंदर अपनी ऑक्सिजन के पोजीशन बतानी पड़ेगी, कि मैनिफेक्ट्र को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे के अंदर कितने ट्रक उसके निकले, सप्लायर को बताना पड़ेगा कि कितने ट्रक उसके दिल्ली के अंदर दिल्ली की त तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालें के साथ हमारे आफिसर की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिली सरकार अच्छे से मिल के काम कर रही है और कोशिश की जा रही है कि जो भ बहुत जादा अफरात अफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए. कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रहे हैं और भी जहां से भी हम लोगों को oxygen मिल सके, oxygen के tanker मिल सके, पूरी देश से, दुनिया भर से हम पूरी कर रहे हैं. कल देश के सभी मुख्यमंत्रियों को मैंने चिठी लिखी है कि अगर आपके यहां आपके राज्य में, गौर्मेंट में या किसी कंपनी में कोई oxygen की possibility हो तो हमें oxygen महिया कराईए, oxygen tanker महिया कराईए. कुछ एक राज्यों के साथ बात्चीत भी शुरू हुई है जब भी कुछ concrete नतीजे आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा. लेकिन बहुत जादा कठिन परिस्थिती है. इन कठिन परिस्थितियों के अंदर सब मिलके काम कर रहे हैं. मैं उमीद करता हूँ कि यह जो इतनी बड़ी emergency create हो गई है, इससे हम लोगों को जल्द छुट कारा मिलेगा. बहुत बहुत शुक्रिया.